Hey guys, welcome back to my channel. आज हम लोग बात करेंगे इस खूबसूरत से इजी टू मेंटेन और इजी टू अवेलेबल प्लांट के बारे में। अगर हमने इसको Hanging Basket में लगाया है तो कैसे इसकी केयर करें, अपने मन मुताबिक कैसे इस प्लांट को करें कि हम इसे अगर बुशी बनाना चाहते हैं तो कैसे करें, अगर इसे हैंग करना चाहते हैं तो कैसे करें। इस वीडियो में मैं आपको यही सब बताने वाली हूँ। पर उसके पहले अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, कर लीजिए आने वाली ऐसी ही वीडियोस के लिए, ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे और आप अपने गार्डन की देखभाल अच्छे से कर पाएँ। सबसे पहले और सबसे इम्पॉर्टेंट बात इसकी सनलाइट की नीड के बारे में। देखिए, इस प्लांट को ज़्यादा सनलाइट की नीड, ज़्यादा क्या बिल्कुल भी सनलाइट की नीड नहीं होती है। आप इसको बिल्कुल डायरेक्ट सनलाइट में ना रखिएगा। इसे नीड होती है तो सिर्फ और सिर्फ अच्छी लाइट की। आप इसे ऐसे एरिया में रखिए जहाँ पर भरपूर लाइट आती रहे। वैसे तो ये लो लाइट प्लांट है, आप इसे लो लाइट में भी ग्रो कर सकते हैं, पर इसकी अच्छी ग्रोथ के लिए आपको इसे लाइट वाले एरिया में रखना होगा। अगर आप इसे डायरेक्ट सनलाइट में रख देंगे तो क्या होगा, तब इसकी लीव्स बर्न हो जाएगी, काली पड़ जाएगी और ये प्लांट जला सा दिखाई देगा। इसलिए अगर आप अपने प्लांट को हेल्दी रखना चाहते हैं, लीव्स को अच्छे रखना चाहते हैं, तो इसे सिर्फ अच्छी लाइट वाले एरिया में रखिए, डायरेक्ट सनलाइट में बिल्कुल भी मत रखिएगा। देखिए, इस प्लांट को आप घना भी कर सकते हैं और लंबा भी हैंग कर सकते हैं। आपको जैसे रखना है इस प्लांट को वैसे रख सकते हैं। अगर आप इसको घना करना चाहते हैं तो ये देखिए, इसकी टिप को इस, इस तरह से प्रून करना होगा आपको। कटिंग करते रहिए, आप जितना लंबा हैंग करना चाहते हैं उस हिसाब से इसकी कटिंग करते रहिए। अगर आप ऊपर ही ऊपर घना करना चाहते हैं तो जो Hanging Basket है उसकी एज से आप कटिंग करते रहिए, प्लांट बहुत जल्दी घना हो जाएगा। और अगर आप बात करते हैं इसको अगर इस तरह से लंबा लटकाना है तब क्या करें। देखिए, अगर आपको मेरी तरह एक या दो ब्रांच लटकानी है तो सिर्फ आपको कुछ नहीं करना है, जो ब्रांचेस निकल रही हैं उनको हैंग कर दीजिए। पर अगर आपको घना लटकाना है, इसको कई सारी ब्रांचेस करनी है, तो शुरू के एक या दो महीने आप इसकी प्रूनिंग करते रहिए। इसकी प्रूनिंग जब दो तीन महीने में अच्छे से इसकी प्रूनिंग हो जाएगी, बहुत अच्छी खासी ब्रांचेस निकल आएंगी, तब आप इसको हैंग करिए और आप जितना मर्जी लंबा इसको हैंग कर सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं इसकी वाटरिंग के बारे में। देखिए, अगर आप चाहते हैं कि इसकी लीफ शाइनी रहे तो आप सॉइल में जो वाटर देते हैं उसके अलावा इसमें पानी का स्प्रे एक से दो बार दिन भर में करते रहिए, क्योंकि जो एरियल रूट्स निकलती हैं उसमें अगर पानी मिलते रहेगा तो इसकी लीफ साइज में थोड़ी बड़ी हो जाएगी और लीफ शाइनी भी रहेगी, बहुत खूबसूरत दिखेगा ये प्लांट। उसके बाद हम लोग गलती कहाँ करते हैं इस प्लांट में, इसको बहुत ज़्यादा पानी दे देते हैं। हम लोग रोज़ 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 पानी इसको दे देते हैं, पर इसको पानी कब देना है, जब इसकी मिट्टी सूख जाए।
उसके लिए हम कैसे चेक करेंगे? देखिए, जब भी हम इसको टच करें फिंगर से तो इसकी सॉइल फिंगर में नहीं चिपकनी चाहिए। अगर फिंगर में चिपक रही है इट मीन्स इसको पानी की अभी कोई नीड नहीं है। जब भी आप इसको पानी दीजिए, भरपूर पानी दीजिए, मतलब ड्रेनेज होल से जब तक पानी निकलने ना लगे तब तक इसको पानी दीजिए, आप अच्छे से पानी दीजिए। अब बात कर लेते हैं इसकी खाद की नीड के बारे में। वैसे तो इसे बहुत ज़्यादा खाद की नीड नहीं होती है, पर आप इसको खाद कम से कम 30 से 40 दिनों में एक बार कोई भी लिक्विड फर्टिलाइजर या फिर वर्मी कंपोस्ट देते रहिए। इससे ज़्यादा ना ही इस प्लांट की कोई नीड है और ना ही कोई डिमांड है। खूबसूरत प्लांट है, आपके मन मुताबिक चलता है। आप चाहे पानी की बॉटल में रखिए या फिर Hanging Basket में लगाइए, जहां मर्जी आप इसे लगाइए। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी और आपको हेल्पफुल लगी होगी। Thank you for watching, see you in next video, bye bye.